साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियो है सभी परीक्षाओं के लिए, चाहे आप ssc gd की बात करते हैं, MP POLICE की बात करते हैं, MPPSC, MPSI, UPSI या फिर यूपीपीसीएस, जो भी परीक्षाएं आगामी दिनों में होने वाली हैं उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण, अति महत्वपूर्ण टॉपिक कह सकते हैं। भारत की प्रथम महिलाएं 2020-21। देखिए वो जमाने अब चले गए जब आपसे लूसेंट में से प्रश्न पूछ लिया जाता था कि भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन है, भारत की प्रथम हिमालय पर चढ़ने वाली कौन है, मतलब ये सारी चीज़ें जो आपसे पूछी जाती थी वो जमाने अब चले गए हैं भाई। करंट का टॉपिक ही अब आपसे पूछा जाएगा। और जैसा कि आपको पता है अभी कल ही 8 मार्च को महिला दिवस भी मनाया गया है, तो इस समय जो भी पेपर बन रहे होंगे उनके दिमाग में ये प्रश्न जरूर आएगा जो आगे आपको 10 प्रश्न देखने को मिलने वाले हैं, इनमें से 2 या 3 प्रश्न आपके एग्जाम में टपकने ही वाला है। बड़े अच्छे से बड़े दिमाग लगा करके आप इस बात को नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए सीधे प्रश्न की ओर चलते हैं बिना समय गवाए हुए। आइए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है कि कौन-कौन सी भारतीय महिलाएं अभी 2020 और 2021 में न्यूज़ में बनी हुई हैं। आइए देखते हैं। तो देखिए पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है। बहुत ही मतलब कि एक तरह से कह सकते हैं बहुत ही फेवरेट प्रश्न है आपका MPPSC का भी, और साथ ही साथ में जो एनटीपीसी का अभी एग्जाम हुआ है वहां पर लगभग 7 से 8 शिफ्ट में ये बार बार पूछा गया है। ऑप्शन ए है 9 मार्च, ऑप्शन बी है 20 मार्च, ऑप्शन सी 8 मार्च, ऑप्शन डी है 10 मार्च। आंसर तो सबको ही पता होगा। आइए देखते हैं। तो 8 मार्च को यहाँ पर भारतीय अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया है। बस आपको क्या नहीं याद होगा तो आपको नहीं याद होगा इस महिला दिवस की थीम। तो आइए हम आपको बताते हैं थीम। थीम का अर्थ होता है विषय, और विषय ही आपसे पूछा जाएगा। आइए देखते हैं। तो इस वर्ष जो महिला दिवस मनाया गया उसकी थीम है women in leadership achieving an equal future in the COVID nineteen world. जैसा कि आपको पता है अभी कोविड नाइन्टीन चल रहा था, 2020 को पूरा खा गया कोविड नाइन्टीन। तो इस बार की थीम जो रखी गई है महिला दिवस की, वो यही थीम रखी गई है women in leadership achieving an equal future in the COVID nineteen world. याद रखना है यह थीम आपसे पूछी जाएगी 110% MPPSC और MP POLICE के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए प्रश्न नंबर 2 की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर 2 की बात करते हैं तो देश की पहली महिला लड़ाकू विमान पायलट कौन बनी है? महिला लड़ाकू विमान पायलट, गौर कीजिएगा शब्द पर। ऑप्शन ए है अवनी चतुर्वेदी, ऑप्शन बी है विजय लक्ष्मी पंडित, ऑप्शन सी है भावना कंठ, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। आइए आंसर देखते हैं। आंसर है ए, यानी कि अवनी चतुर्वेदी जो हैं वो अभी भारतीय पहली जो है महिला फाइटर पायलट बनी है। देखिए अवनी चतुर्वेदी भारतीय वायुसेना में फ्लाइट लेफ्टिनेंट के पद पर कार्यरत हैं। पहली बात याद रखिएगा, 2016 में उनकी ट्रेनिंग पूरी हुई और यह लड़ाकू विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला पायलट बनी है। बहुत गौर से आपको एक एक प्रश्न देखना है, एक एक प्रश्न को नोट करते चलिए। हालांकि पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, फिर भी आपको एक एक प्रश्न अपने दिमाग में रखना है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो प्रश्न नंबर 3 है, राफेल उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला पायलट कौन बनी है? आइए ऑप्शन की ओर चलते हैं। ऑप्शन ए है भावना कंठ, ऑप्शन बी है मोहना सिंह, ऑप्शन सी है शिवांगी सिंह, या फिर ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। आइए आंसर देखते हैं। तो सही आंसर है सी, यानी कि शिवांगी सिंह जो हैं वो राफेल विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। देखिए बात करते हैं इससे पहले शिवांगी सिंह जो है मिग 21 को उड़ा चुकी हैं। वे अंबाला में 17 गोल्डन एरो में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। अब देखिए राफेल की बात कर लेते हैं, राफेल से प्रश्न जरूर पूछा जाएगा। तो राफेल को किसने बनाया है, यह प्रश्न अभी एनटीपीसी में दो तीन बार पूछा गया है। तो राफेल को फ्रांस की कंपनी डसाल्ट एविएशन ने तैयार किया है। देखिए कंपनी का नाम आपको पूरा याद रखना, क्योंकि जो आपका व्यापम है कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है। तो पूरा नाम याद रखना, डसाल्ट तो सबको याद रहता है, लेकिन पूरा नाम है डसाल्ट एविएशन, जो कि फ्रांस की कंपनी है। बात पर गौर कीजिएगा, आपका व्यापम कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है, कोई भरोसा नहीं है व्यापम का, ठीक है। तो शिवांगी सिंह बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, देश की पहली महिला फायर फाइटर कौन है? याद रखिएगा फायर फाइटर की बात की जा रही है। ऑप्शन ए है हिना जायसवाल, ऑप्शन बी है मोहना सिंह, ऑप्शन सी है तान्या सान्याल, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। आंसर्स की बात कर लेते हैं। आंसर सी बिल्कुल सही है, यानी कि तान्या सान्याल जो हैं वो देश की पहली फायर फाइटर हैं। आइए देखते हैं। तो देश को पहली महिला फायर फाइटर मिल गई हैं। तान्या सान्याल ने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने महिला फायर फाइटर के रूप में पदस्थ किया है। उनकी ट्रेनिंग कोलकाता में हुई। अब देखिए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया क्या होती है, देखिए जैसे कहीं पर भी विमान जैसे लैंड करते हैं किसी भी एयरपोर्ट पर, तो वहाँ पर एक फायर फाइटर का होना अनिवार्य है। मान लीजिए कभी भी आग लग जाए, कुछ भी हो सकता है। तो अभी तक क्या होता था कि पुरुष को ही यहाँ पर फायर फाइटर के रूप में रखा जाता था, लेकिन तान्या सान्याल ऐसी पहली भारतीय महिला बन गई हैं जिन्हें फायर फाइटर के रूप में जगह दी है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने। तो ए ए आई इसका फुल मतलब कि नाम होता है, ए ए आई कहा जाता है, लेकिन आपसे फुल फॉर्म पूछा जा सकता है ए ए आई का। तो ए ए आई का फुल फॉर्म है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर पाँच की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर पाँच है, देश की दूसरी महिला लड़ाकू विमान पायलट कौन है? ऑप्शन ए है अवनी चतुर्वेदी, ऑप्शन बी है भावना कंठ, ऑप्शन सी है मोहना सिंह, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। दूसरी की बात की जा रही है, याद रखिएगा, और ये दूसरी भी है, साथ ही साथ में एक स्पेशल अचीवमेंट इन्होंने प्राप्त की है, आइए वो भी हम आपको बताते हैं। आंसर है बी, यानी कि भावना कंठ जो है वो देश की दूसरी महिला फाइटर जो पायलट बन गई हैं। आइए अतिरिक्त जानकारी देते हैं। तो देखिए भावना कंठ देश की दूसरी महिला लड़ाकू विमान पायलट बनी। इस बार की गणतंत्र दिवस की परेड में भावना कांत ने भी हिस्सा लिया था और ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला फायर पायलट बन गई हैं। याद रखिएगा भावना कंठ जो है इन्होंने पहली बार यहाँ पर जो आपकी अभी परेड हुई है गणतंत्र दिवस की, उसमें इन्होंने हिस्सा लिया है। करंट का ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए प्रश्न नंबर छह की बात करते हैं। तो टी ट्वेंटी में शतक लगाने वाली देश की प्रथम महिला कौन है? ऑप्शन ए है Poonam Agarwal, option B Harmanpreet Kaur, option C है झूलन गोस्वामी, या फिर ऑप्शन डी है निमिषा चोपड़ा। आइए देखते हैं इसका आंसर। आंसर बी यानी हरमनप्रीत कौर ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में वर्ल्ड कप में यहाँ पर शतक लगा दिया है, पहली भारतीय महिला बन गई है ऐसा करने वाली। आपसे पूछा जा सकता है कि किस देश के विरुद्ध उन्होंने शतक लगाया है, क्योंकि आपकी जो व्यापम है वो बहुत डीपली, मान लीजिए आईएएस का एग्जाम ले रहे हो, इस तरह के प्रश्न आपसे पूछते हैं। तो हरमनप्रीत कौर ने न्यूजीलैंड के खिलाफ इक्यावन गेंदों में 103 रनों की विस्फोटक पारी खेली। पूछ लो भाई, कितना डीपली पूछोगे, क्या पूछ लोगे, कितनी गेंदों में बनाई यही तो पूछोगे, कितने रन बनाए ये पूछोगे, किस देश के खिलाफ बनाई ये पूछोगे। तो जितना डीप से डीप आपसे पूछा जा सकता है उतना डीप से डीप आपको हम नॉलेज देने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सात की ओर चलते हैं।
प्रश्न नंबर सात है, सिल्वर गर्ल के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए है सानिया मिर्जा, ऑप्शन बी है पीवी सिंधु, ऑप्शन सी है साइना नेहवाल या फिर ऑप्शन डी है मनु भाकर। आइए आंसर देखते हैं। तो सही आंसर की बात करते हैं, बी इसका सही आंसर यानी पीवी सिंधु को सिल्वर गर्ल के रूप में जाना जाता है। क्यों जाना जाता है इस नाम से, आइए देखते हैं। तो पीवी सिंधु ने रियो ओलंपिक 2016 में सिल्वर मेडल जीता था, इस वजह से उन्हें सिल्वर गर्ल कहा जाता है। याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है कि कौन से ओलंपिक में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था, तो रियो ओलंपिक जो 2016 में रियो डी जेनेरियो में हुए थे ब्राजील में। तो याद रखिएगा यह प्रश्न आपसे बिल्कुल बनेगा और बनकर ही रहेगा, क्योंकि ये अभी हाल ही में न्यूज़ में रही हैं। चलिए प्रश्न नंबर आठ की बात करते हैं। तो प्रश्न नंबर आठ है, कारगिल गर्ल के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए है गुंजन सक्सेना, ऑप्शन बी है भावना कंठ, ऑप्शन सी है सत्यश्री शर्मिला या फिर ऑप्शन डी है वीणा सेंद्रे। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए यानी कि गुंजन सक्सेना को कारगिल गर्ल के नाम से जाना जाता है। अभी इनके ऊपर एक मूवी भी बनकर के आई है, देखिएगा, बहुत अच्छी मूवी है, आपको बहुत अच्छे से मोटिवेट करेगी कि हम कुछ भी कर सकते हैं अगर चाहें तो। देखिए इनके बारे में आपको जानकारी देते हैं। तो शौर्य पुरस्कार से नवाजी जा चुकी गुंजन सक्सेना भारतीय वायुसेना में फ्लाइट लेफ्टिनेंट रह चुकी हैं। अभी हाल ही में उनका रिटायरमेंट हो गया है। तो कारगिल युद्ध के दौरान गुंजन सक्सेना ने बेखौफ होकर चीता हेलीकॉप्टर उड़ाया था। कौन सा हेलीकॉप्टर उड़ाया था व्यापम वालों देख लो, तो चीता हेलीकॉप्टर उड़ाया था किसने? गुंजन सक्सेना ने, और शौर्य पुरस्कार से नवाजी जा चुकी हैं, इसलिए इन्हें कारगिल गर्ल के नाम से भी जाना जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न बनेगा, हॉक एडवांस जेट विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? ऑप्शन ए है मोहना सिंह, ऑप्शन बी है तान्या सान्याल, ऑप्शन सी है हिना जायसवाल या फिर ऑप्शन डी है कुमुदनी त्यागी। आंसर की बात करते हैं, मोहना सिंह इसका बिल्कुल सही आंसर है। देखिए तीन महिला फाइटर पायलट थी जिन्होंने एक साथ में ट्रेनिंग ली थी। कौन कौन? तो शिवांगी सिंह, मोहना सिंह और भावना कंठ। इन तीनों लोगों ने एक साथ में ट्रेनिंग ली और तीनों लोगों ने अलग अलग क्षेत्र में अपना नाम रोशन किया है। तो याद रखिएगा मोहना सिंह जो है उन्होंने हॉक एडवांस जेट विमान उड़ाने में सफलता प्राप्त की है। ठीक है, चलिए दस की बात करते हैं। प्रश्न नंबर दस है, अभी हाल ही में असम सरकार ने किस भारतीय खिलाड़ी को डीएसपी के पद पर पदस्थ किया है? ऑप्शन ए है शैलजा धामी, ऑप्शन बी है पीवी सिंधु, ऑप्शन सी है हिमा दास या फिर ऑप्शन डी है राधिका आहूजा। आइए आंसर की बात करते हैं। इसका आंसर हम आपको तब बताएंगे जब आप वीडियो को लाइक कर देंगे, क्योंकि फिर आप बाद में भूल जाते हैं। भाई इतनी मेहनत कर रहे हैं हम आपके लिए, कहाँ कहाँ से प्रश्न ढूंढ करके ला रहे हैं और ये वही प्रश्न है जो आपके एग्जाम में छपेंगे, चाहे ssc gd की बात कर लें, क्योंकि जीडी की अभी वैकेंसी आई है तो यहाँ से प्रश्न उठाए जाएंगे करंट के आज से, याद रख लीजिएगा। आठ मार्च कल था, याद रखिएगा, यहाँ से प्रश्न बनेंगे, बिल्कुल मैं कह रहा हूँ, लिख करके रख लीजिएगा। आंसर्स की बात करते हैं। सही आंसर सी यानी हिमा दास को अभी हाल ही में असम सरकार ने डीएसपी के पद पर पदस्थ किया है। आपसे पूछा जा सकता है कि हिमा दास कौन से खेल से संबंधित हैं, किस गांव से संबंधित हैं, तो आइए पूरी जानकारी देते हैं।
तो अभी हाल ही में धावक हिमा दास को असम सरकार ने डीएसपी के पद पर पदस्थ किया है। इन्हें ढींग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। ये जो ढींग एक्सप्रेस शब्द आ रहा ना, सात से आठ शिफ्ट में एनटीपीसी 2020-21 के एग्जाम्स में पूछा गया है। सात से आठ शिफ्ट में समझ लीजिए कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि ढींग एक्सप्रेस के नाम से किसे जाना जाता है, तो हिमा दास को ढींग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। ये एक एथलीट है, याद रखिएगा, ये एक एथलीट है, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण दस प्रश्न थे जो महिला दिवस यानी आठ मार्च मनाया गया है, तो यहाँ से जो प्रश्न बनेंगे उसके लिए हम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण ये वीडियो लेकर के आए हैं। सभी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, even MP police, MPPSC, UPPCS, UPSI, कोई भी एग्जाम जहां पर करंट आता है सबके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये वीडियो। तो एक से दो बार इसको जरूर रिवाइज कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अति महत्वपूर्ण जो प्रश्न होंगे अब आपके लिए वो डेली वीडियो शाम को ssc gd स्पेशल कह सकते हैं। ssc gd स्पेशल के लिए शाम को हम क्लास डाला करेंगे, याद रखिएगा। और अब कल आज से क्लास स्टार्ट हो गई है, करंट का टॉपिक था, कल आपके लिए हिंदी लेकर के आएंगे हम। हिंदी में 25 में से 25 नंबर ssc gd में लेकर के आना है, याद रखिएगा, ठीक है। और कैसे लेकर के आना है वो हम कल आपको बताएंगे, ठीक है। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।